हेलो दोस्तों कुछ महीने पहले हमने एक वीडियो बने ती इसके अंदर हमने बनाया था दिवार मार बंब वह भी माच इस ते सही में उसके अंदर बहुत ही जादा महनेत लगी ती और हाँ उस पे आप सभी का रिस्पोंस भी अच्छा रहा 25,000 के उपर अभी उसके वीडिय न hade आया कि हम दिवार मार बंब को दुबारा से बनाए परकुछ और तरीके से तो हमने आज की वीडियो में गंधक और पॉटास से दिवार मार बंब बनाया है पहले मैं वैने इस चीज़गों कर लिया आता ह। सстच में काफी खतरानाख तरीके से पढ़ आया है और इसमें पन्नी वाला बना के उसके ऊपर अच्छी तरीक से टाइट करके कपड़ा लपेट ले और आगे आपको वीडियो में डिटेल में मिल जाए कैसे हमने इस पंग को तयार किया है और आपने इसका साउंड सुनी लिया होगा इसका साउंड कितना पावरफुल है ठीक है दोस्ते आपसे एकी रिक्वेश्टर वीडियो को सुरू से लेके एंड तक जरूर देखना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना वीडियो को लाइक कर लेना और चली वीडियो को आभी स्टार्ट करते हैं यह बहुत खतरनाक है आप ऐसा कुछ घर पे ट्राइ करने कोसिस मत कीजिए तो दीवार बंब बनाने के लिए जुरत पड़ेगी हमें गंदक और पोटास की सबसे नेंबर वन यह है गंदक और यह है पोटास और बहुत चोटी ऐसी पत्थर की या फिर बजरियां आप इन्हें बोल सकते हैं और बहुत एक किसी भी पन्नी की है यानि फोलो थी इनकी तो चली इसा बनाने स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हमें गंदक पोटास लेना होगा तो गंदक पोटास हमें लगबग 50% राशिव इसका इन दोनों का मिसरन हमें करना होगा तो लगबग आप देश सकते हैं यहां पर एक चमद लगबग मैंने पोटास की ले लिए है और इसे हमें बारीक पीसना होगा दोस्तों फाइनली जो पोटास है वो बिल्कुल हमने अच्छी तरीक से बारीक पीस लिया और यह है गंदक जो की पॉडर फोम में है जिस सल्फर भी बोला जाता है और इसे भी लगबग हमें एक इतना ही ले लेना है और इसे वी चोड़ा सा हलका साम पीस लेंगे और एक जी ध्यान रहें कि हमें से कभी भी एक साथ नहीं पीसना है एक दूसरे के अंदर मिक्स करके नहीं क्योंकि यह बहुत ज़्यादा खतननाख है हलकी सी भी रगड़ पर यह जल जाएगा और बारी इन दोनों को आप अची तरीके से मिक्स नहीं है कि और यह बहुत जुका है विल्गू अच्छी तरीके से मिक्स अभी एसे सइड में कर देंगे दोस्तों अभी हमें पॉलो सीन की जुरत पड़ेगी जिसमें हमने यह डव लेबल लेयर ले रखिए पॉलुथीन की ठीक है और इसके ऊपर हम इन छोटे पत्त्रों को एक साइड में ऐसे ही कट्टा करके रख देंगे और इसके ऊपर अभी हमें लगबग एक चमच इतना यह मिसरन डाल देना है तोड़ा सा ओ डाल देंगे इसके ऊपर यह मिसरन इसके ऊपर डाल देना है कुछ ऐसे और भई इसे हमें ऐसे एकक्ता कर लेना है कुछ ऐसे मोड करके ठीक है उसके बाद हम इसे थोड़ा सा घुमा करके ऐसे टाइट कर लेना है कुछ ऐसे इसके बाद यहाँ पर हम कोई भी तार या फिर धागा बान सकते हैं तार ज्यादा सही रहेगा क्योंकि यह अच्छी तरीके से टाइट हो जाएगा और प्लास की मस से हम इस तार को बहुत ही अच्छी तरीके से टाइट कर लेंगे ठीक है दोस्तों यहाँ पर हमें से बिल्कुल अच्छी तरीके से टाइट है जैसे यह है बिल्कुल एकदम टाइट है और बाकी गो एक्स्ट्रा को हम यहाँ से कट कर देंगे और यह तैयार है हमğरा गंदक खोटास वाला धरती इमार बम गों वैसे धीवार मार हैं यह बोला जाते हैं जाते है कहीं जोगों और अभी हम इसे जैसे ही कहीं फैक करके मारेंगे तो यह एकदम से फटेगा और इसे और अच्छा बनाने के लिए फिर और पावरफुल बनाने के लिए हम इसके ऊपर बहुती ताइट तरीके से किसी कपड़े को लपेट सकते हैं जिससे के और भी ज़्यादा पावरफुल हो जाएगा तो फाइनली हमने जो दिवार बम को थायार किया है वो तीन है और एक के ओपर हमने कपड़े को भी लपेट दिया और इसे तार की में उसे बांध दिया है अब इसकी टैस्टिंग करके देखते हैं यह कैसे फटता है अब अब टूब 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 दोस्तों अब है जो बम है हमारे पास लाश्ट वाला बचाया जिसके उपर हमने कपड़े को भी लपेट रखाया और चलिए इसे भी टैस्ट करके देखते हैं बहुत है जो कि टोड़ी देख करके आँ में हो यहां को सब्सक्राइब जुरूर यार प्यार दिखाना और जो अभी नए वीवर हमें देख रहे हैं तो सब्सक्राइब जुरूर यहां पर ऐसी इंट्रेस्टिंग वीडियो आपको रेगुलर मिलती रहेगी जल्दी मिलते हैं कुछ और वीडियो साथ तब तक के लिए है जी जाए जाएब टो के लिए जए से पर साथ जाएब कर दो पाँ हमें एक लिए दिया थाप्वाब जाएब